हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में bihar shikshak bharti 2023 के लिए platform book Vol.02 से टेस्ट सीरीज 3 का पार्ट 2 वीडियो देखेंगे। दोस्तों पार्ट 1 वीडियो बना दिए हैं, 100 क्वेश्चन तक वीडियो बना दिए हैं। आज के वीडियो में 101 से लेकर 150 क्वेश्चन तक वीडियो देखेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, निम्न में से किस वर्ष कृषि मूल आयोग की स्थापना की गई? तो किस वर्ष दोस्तों कृषि मूल आयोग की स्थापना की गई? तो वर्ष 1965 में, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि 1985 में कृषि मूल आयोग का नाम बदलकर कृषि लागत और मूल्य आयोग कर दिया गया है, ठीक है। और इसका मुख्यालय जो है नई दिल्ली में है, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता से पूर्व कौन सा भारतीय क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता है? तो कौन सा क्षेत्र जो है काला पानी के नाम से जाना जाता है? तो अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है फ्लोर क्रॉसिंग से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों फ्लोर क्रॉसिंग से क्या तात्पर्य है? तो यह दोस्तों संसद या विधानमंडल में एक दल के सदस्य का दूसरे में सम्मिलित हो जाना ही दोस्तों फ्लोर क्रॉसिंग का तात्पर्य है, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मुल्ला पेरियार बांध का विवाद किन राज्यों से संबंधित है? तो दोस्तों मुल्ला पेरियार बांध जो है किस राज्यों, दो राज्यों के बीच विवाद है? तो तमिलनाडु और केरल राज्यों के बीच, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है निम्न में से किस वैज्ञानिक समाजवाद का श्रेय जाता है? तो दोस्तों किसे जो है वैज्ञानिक समाजवाद का श्रेय जाता है? कार्ल मार्क्स को जाता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि कार्ल मार्क्स के द्वारा जो है प्रसिद्ध पुस्तक जो है कौन सा है? तो दास कैपिटल है, ठीक है, दास कैपिटल है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है किसको सामान्य रूप से शैल मलबा या ढाल से गिरने वाली मिट्टी के बृहद संचलन के रूप में परिभाषित किया जाता है? तो किसको किया जाता है? तो भूस्खलन को, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस विद्वान ने स्वतंत्रता के प्रारंभिक वर्षों की भारत की दलीय व्यवस्था का एक दलीय प्रभुत्व वाली व्यवस्था के रूप में वर्णित किया है? तो किस विद्वान ने किया है? तो रजनी कोठारी ने किया है, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहार के राजगीत के रचयिता कौन है? तो दोस्तों बिहार के राजगीत के रचयिता कौन है? तो सत्यनारायण है, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि बिहार के राजगीत कौन सा है? तो बिहार का राजगीत जो है मेरे भारत, मेरे भारत के कंठहार है, ठीक है। ये जो है गीत है मेरे भारत के कंठहार है। और इसका संगीत किसने दिया था? तो दोस्तों संगीत जो है हरिप्रसाद चौरसिया और हरिप्रसाद चौरसिया और शिव कुमार शर्मा ने दिया था। शिव कुमार शिव कुमार शर्मा शर्मा ने दिया था। और यह जो है इसको अपनाया गया था कब? तो मार्च मार्च 2012 को इसे अपनाया गया था, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश का लिंगानुपात सबसे कम है? तो 2011 जनगणना के अनुसार बताना है कि किस केंद्र शासित प्रदेश का लिंगानुपात सबसे कम है, तो दमन एवं दीव, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि 2011 जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश का लिंगानुपात सबसे अधिक है, तो लक्षद्वीप का है, ठीक है, लक्षद्वीप का है। और राज्य की बात करें तो दोस्तों केरल का लिंगानुपात सबसे ज़्यादा है और हरियाणा का सबसे कम है, ठीक है। तो सभी को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, उस फ्रांसीसी सेनापति का नाम क्या है जो 1760 में वांडीवाश युद्ध में पराजित हुआ? तो तो किस उस फ्रांसीसी का नाम बताना है कि 1760 में वांडीवाश युद्ध में पराजित हुआ, तो काउंट डी लाली लाली है, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नहीं हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारतीय समाचार पत्रों का मुक्तिदाता निम्न में से किसे कहा जाता है? तो दोस्तों भारतीय समाचार पत्रों का मुक्तिदाता जो है किसे कहा जाता है? तो चार्ल्स मैटकॉफ को कहा जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि 30 मई उन्नीस सौ उन्नीस को अपना अलंकरण भारत सरकार को लौटाने वाले व्यक्ति कौन थे? तो दोस्तों 30 मई उन्नीस सौ उन्नीस को जो है अपना उपाधि जो है यानी अलंकरण भारत सरकार को लौटाने वाला व्यक्ति कौन थे? तो रविंद्रनाथ टैगोर थे, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर ने अपना जो है नाइटहुड की उपाधि लौटा दिया था और महात्मा गांधी ने कैसर ए हिंद का उपाधि लौटा दिया था और जमुना लाल बजाज ने जो है राय बहादुर के उपाधि लौटा दिया था, ठीक है। तो सभी को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि जिम कार्बेट राष्ट्रीय अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो दोस्तों जिम कार्बेट राष्ट्रीय अभ्यारण्य जो है उत्तराखंड और उत्तरांचल में स्थित है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है भारत में सूचना का अधिकार है। तो दोस्तों भारत में सूचना का अधिकार जो है विधिक अधिकार है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है लोकहित मुकदमा किससे संबंध किया जा सकता है? तो दोस्तों लोकहित मुकदमा जो है किससे संबंध में किया जा सकता है? तो न्यायिक सक्रियवाद सक्रियतावाद से, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है कि आर्थिक नियोजन संबंधित है। तो दोस्तों आर्थिक नियोजन जो है किससे संबंधित है? तो समाजवादी एवं मिश्रित दोनों अर्थव्यवस्था से संबंधित है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न, सहायक संधि को स्वीकार करने वाले प्रथम भारतीय शासक था। तो दोस्तों सहायक संधि को स्वीकार करने वाले पह, पहले भारतीय शासक कौन था? तो हैदराबाद का निजाम था। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है, ठगी का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? तो दोस्तों ठगों का उन्मूलन जो है कैप्टन स्लीमैन के नेतृत्व में हुआ था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि ठगी प्रथा का जो अंत समाप्त किया गया था 1930 में, 1930 में समाप्त किया गया था और लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने स्लीमन के सहायता से 1930 में जो है ठगी प्रथा को समाप्त किया था। ठीक है, सती प्रथा को समाप्त जो दोस्तों राजा राम मोहन राय के सहायता से जो है लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने उन्नीस सौ उनतीस में समाप्त किया था। ठीक है, तो सभी को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से वह प्रथम नेता कौन थे जिन्होंने भारत में मजदूर आंदोलन की संगठित किया था? तो प्रथम नेता को नाम बताना है कि जिन्होंने भारत में मजदूर आंदोलन की संगठित किया था, तो एन एम लोखंडे ने। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि स्वाधीनता के पुत्र पुत्रियां नामक संस्था स्थापित की गई है, तो किसके दौरान स्थापित की गई है? अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कितने आमतौर के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा निर्धारित की जाती है? तो अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा जो है 180 डिग्री पर निर्धारित की जाती है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तांबा अयस्कों के लिए विख्यात क्षेत्र खेतड़ी निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों खेतड़ी जो है किस राज्य में स्थित है? राजस्थान में स्थित है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है, कौन सा अनुच्छेद राज्य राष्ट्रपति शासन लगाने हेतु निर्दिष्ट करता है? तो दोस्तों किस अनुच्छेद के तहत जो है राष्ट्रपति शासन लग, लग, लगाने की निर्दिष्ट करता है? तो अनुच्छेद 356। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अनुच्छेद तीन सौ बावन जो है किससे संबंधित है? तो राष्ट्रीय आपात से संबंधित है। अनुच्छेद 360 जो है वित्तीय आपात से संबंधित है। ठीक है, तो सभी को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, समान नागरिक संहिता का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों समान नागरिक संहिता का उल्लेख जो है अनुच्छेद 44 में है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस वायसराय की हत्या उसके कार्यकाल में की गई? तो दोस्तों किस वायसराय की हत्या जो है उसके कार्यकाल में की गई? तो लॉर्ड मियो के कार्य, लॉर्ड मियो की हत्या जो किया गया। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और दोस्तों बात कर लेते हैं कि लॉर्ड मियो के शासनकाल में अठारह सौ इक्यासी में, सॉरी अठारह सौ, अठारह सौ बहत्तर में भारत में पहली बार जनगणना शुरू की गई थी, ठीक है। और लॉर्ड रिपन के समय जो है नियमित जनगणना शुरू की गई थी अठारह सौ इक्यासी में, ठीक है। तो सभी को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है गौतम बुद्ध का जन्म स्थान था। तो दोस्तों गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो लुम्बिनी में हुआ था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। और कब हुआ था? तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है। कुशीनगर में गौतम बुद्ध का मृत्यु हुआ था। सारनाथ में गौतम बुद्ध ने प्रथम उपदेश दिया था। बोध गया में गौतम बुद्ध का ज्ञान प्राप्त हुआ था, ठीक है। तो सभी को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न है मोंटेगू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव किससे संबंधित है? तो दोस्तों मोंटेगू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव जो है किससे संबंधित है? तो संवैधानिक सुधार से संबंधित है, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है बिहार में प्रायः कैसी मिट्टी पाई जाती है? तो दोस्तों बिहार में प्रायः जो है जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है सुंदरी वृक्ष निम्नलिखित में से किसकी एक विशेष प्रकार की वनस्पति है? तो दोस्तों सुंदरी वृक्ष जो है किसकी एक विशेष प्रकार की वनस्पति वनस्पति है? तो ज्वारीय वन की, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है बिहार के किस बजट में जेंडर बजट सबसे शाम जेंडर बजट शामिल था? तो किस बजट में जो है जेंडर बजट शामिल था? तो 2008 से 2009 बजट में, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न, चंपारण कृषक जांच समिति का सदस्य निम्नलिखित में से कौन नहीं था? तो दोस्तों चंपारण कृषक जांच समिति का सदस्य जो निम्नलिखित में से कौन नहीं था? तो अनुग्रह नारायण नहीं था, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था, ठीक है, महात्मा गांधी के द्वारा शुरू किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है भारत और चीन के बीच पंचशील पंचशील समझौता कब हस्ताक्षरित हुआ? तो दोस्तों भारत और चीन के बीच जो है पंचशील समझौता उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हस्ताक्षरित हुआ, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न, पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? तो दोस्तों पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? तो चंद्रमा ग्रह उपग्रह है, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है पृथ्वी के सतह का कितना भाग जो है समुद्र तल से प्राप्त है? तो दोस्तों पृथ्वी का कितना भाग बताना है कि समुद्र तल से प्राप्त है? तो उनतीस प्रतिशत, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है कोयला किस प्रकार का चट्टान है? तो दोस्तों कोयला जो है किस प्रकार का चट्टान है? अवसादी चट्टान है, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है बिहार में पहला कांग्रेस अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो दोस्तों बिहार में पहला कांग्रेस अधिवेशन जो है कहाँ हुआ था? तो बांकीपुर में हुआ था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों यह जो है कांग्रेस के बांकीपुर अधिवेशन में, ठीक है, उन्नीस सौ बारह में हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ बारह में हुआ था। और इसका अध्यक्षता किसने किया था? तो आर एन माधोलकर ने किया था, आर एन मुधोलकर ने किया था, ठीक है, मुधोलकर। तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स-, तो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का पुस्तक लेखक जो है बी डी सावरकर है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है वह हड़प्पा कालीन नगर जिसका प्रतिनिधित्व लोथल का पुरातत्व स्थल करता है किस नदी तट पर स्थित है? तो दोस्तों लोथल जो है किस तत्व नदी के तट पर स्थित है? तो भोगवा नदी के तट पर स्थित है। इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्न में से अजात शत्रु के वंश का क्या नाम है? तो दोस्तों अजात शत्रु के वंश का नाम बताना है क्या है? तो हर्यक वंश है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस वंश की शासिका रानी दिधा थी? तो दोस्तों किस वंश की शासिका जो है रानी दिधा थी? तो उत्पल वंश की। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है सोलह फरवरी 2023 से किसने डीजीसीए के नए महानिदेशक का कार्यभार संभाला है? तो किसने संभाला है? तो दोस्तों विक्रम देवदत्त ने। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का पहला संस्करण किस देश ने जीता है? तो दोस्तों अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का पहला संस्करण जो है किस देश ने जीता है? तो भारत ने जीता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है फीफा विश्व कप 2026 की मेजबानी का अधिकार किस देश ने जीता है? तो दोस्तों फीफा विश्व कप 2026 का मेजबानी का अधिकार जो है किस देश ने जीता है? तो अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा, उपयुक्त में से सभी हो जाएगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है BBC, BBC Indian sports woman of the year पुरस्कार 2022 किसने जीता है? तो दोस्तों किसने जीता है? तो मीराबाई चानू ने जीता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है as good as my word नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों as good as my word नामक पुस्तक के लेखक जो है के एम चंद्रशेखर है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि महाराष्ट्र राज्य सरकार ने किस शहर में भिखारी मुक्त शहर नामक पहल शुरू की है? तो दोस्तों महाराष्ट्र राज्य सरकार ने जो है किस शहर में भिखारी नामक मुक्त शहर नामक पहल शुरू की है? तो दोस्तों नागपुर शहर में। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है वित्त वर्ष 2023 में किस राज्य ने भारत के सभी राज्यों में उत्पादों के लिए सर्वाधिक जीआई टैग हासिल किया है? तो किस राज्य ने दोस्तों उत्पादों के लिए सर्वाधिक जीआई टैग हासिल किया है? तो केरल राज्य ने। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि Wisden T twenty player of the प्लेयर ऑफ 2022 जो है किन भारतीय क्रिकेटरों को चुना गया है? तो दोस्तों Wisden T twenty player of 2022 जो है किस भारतीय खिलाड़ियों को जो है क्रिकेटरों को चुना गया है? तो सूर्य कुमार यादव और हर हरमनप्रीत कौर, इन दोनों को चुना गया है। तो बी और सी दोनों हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर। ठीक है, अगला प्रश्न है, अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता है? तो दोस्तों अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 जो है सर्जियो पेरेज ने जीता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन है 1 से 5 दिसंबर 2023 तक ग्लोबल आयुर्वेद फेस्टिवल का पांचवा संस्करण कहाँ आयोजित होगा? तो दोस्तों ग्लोबल आयुर्वेद फेस्टिवल का पांचवा संस्करण जो है कहाँ आयोजित होगा? तो तिरुवनंतपुरम में होगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो इतना ही रहने देते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। जय हिंद।